हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं कुशल शर्मा, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल KUSHAL CLASSES। तो देखिए, आज class 8 के prachi publication book में से सेवन्थ चैप्टर के chapter end exercise का Section A कंप्लीट करने वाले हैं। इसमें मिक्सअप होने वाला है कंप्लीट चैप्टर, उससे रिलेटेड कि भाई cuboid हो गया, cylinder हो गया, 2D figure, 3D figure, हर टाइप के क्वेश्चंस यहाँ देखने मिलने वाले हैं। और कन्वर्सन के ऐसे ऐसे क्वेश्चंस जो हम एक्सरसाइजेज में नहीं करके आए हैं, इंट्रोडक्शंस में हमें दिए गए थे, लेकिन एक्सरसाइज में कोई क्वेश्चन ऐसे थे नहीं, वैसे क्वेश्चन भी अब करने वाले हैं। होपफुली एक्सरसाइज बड़े अच्छे तरीके से आपको समझ में आने वाली है। छोटे क्वेश्चंस को भी डिटेल में करवाने की कोशिश की गई है ताकि आपको एक्चुअल में बेसिक क्लियर हो उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का, ना कि आपको उनको डायरेक्टली रटने की ज़रूरत पड़े। तो चलिए Section A स्टार्ट करते हैं।
ओके, सो देखिए chapter end exercise 7 chapter की Section A फर्स्ट है MCQ। The area of a rectangle as shown in the figure, ये पर्टिकुलर एक रेक्टेंगल की हमें मेजरमेंट्स दी गई है, लेकिन एक चीज़ का अगर हम यहाँ पे ध्यान दें तो हमें जो मेजरमेंट्स हैं वो सेम यूनिट में ना देते हुए अलग-अलग यूनिट्स में दी गई है, है ना। तो एक है हमारे पास ये डीएम, जो कि एक्चुअल में किसके इक्वल होता है, डेसीमीटर के इक्वल होता है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। देखिए डीएम, डीएम एक्चुअल में किसके इक्वल होता है, डेसीमीटर। सो एक डेसीमीटर जो है कितने सेंटीमीटर के इक्वल, ये एक्चुअल में सेंटीमीटर से बिगर क्वांटिटी है, एक स्टेप बिगर। देखिए सबसे छोटी होती है मिलीमीटर, ठीक है, फिर उससे एक स्टेप यानी कि एक स्टेप बड़ी बोल सकते हैं, that means कि 10 मिलीमीटर को हम कंबाइन कर दें, 10 मिलीमीटर को कंबाइन करें तो एक सेंटीमीटर बनता है, ठीक है। फिर अब ये देखना है कि एक डेसीमीटर यानी कि डीएम जो है वो किससे बनता है, ये सेंटीमीटर से एक स्टेप नेक्स्ट बड़ा है, यानी कि 10 सेंटीमीटर को कंबाइन करें तो एक डेसीमीटर बनता है, ठीक है। और फिर अगर हम एक सेंटीमीटर, सॉरी अब डेसीमीटर आ गया है, और डेसीमीटर को अगर अब हम मीटर से कंपेयर करें यानी कि अब हमारे पास है मीटर। इससे नेक्स्ट, सॉरी मैं डीएम लिख रहा हूँ, मीटर। तो इससे डीएम से नेक्स्ट बिगर क्वांटिटी होती है मीटर, जिसमें हम नोटिस करते हैं कि हमारे पास 10 डेसीमीटर होते हैं। सॉरी मैं डीसी लिख रहा हूँ, डीएम। तो स्टेप्स कुछ ऐसे चलते हैं, ठीक है। सबसे छोटा मिलीमीटर, फिर उससे बड़ा सेंटीमीटर, फिर उससे बड़ा डेसीमीटर और उससे बड़ा मीटर, ठीक है, और फिर उससे बड़ा हमारे पास किलोमीटर आ जाता है। ओके, एक डेकामीटर भी बनता है, पर कोई बात नहीं, फ़िलहाल हमें इतने की ज़रूरत है, हम उसी से काम चलाते हैं। सो, यहाँ पर हमने कंपैरिजन देख लिया कि एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, 10 सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। तो एक मेजरमेंट सेंटीमीटर में है और एक डेसीमीटर में है, तो हम कंपेयर करें तो आप नोटिस करोगे, देखो दो क्वांटिटी, दो आंसर जो है वो डेसीमीटर में दिए गए हैं और दो सेंटीमीटर में, ठीक है। तो फ़िलहाल ऐसा करते हैं कि चलिए हम डेसीमीटर को ही सेंटीमीटर में बदल देते हैं। तो ये जो 2.5 डेसीमीटर है, अगर मैं इसको 10 से मल्टीप्लाई कर दूं, क्योंकि एक डेसीमीटर में 10 सेंटीमीटर, तो इतने डेसीमीटर में कितने होंगे, मल्टीप्लाई बाय 10 हो जाएगा, यानी कि 25 सेंटीमीटर, ठीक है। सो बेसिकली हमारे पास <clears throat> लेंथ है किसकी, रेक्टेंगल की, लेंथ ऑफ रेक्टेंगल किसके इक्वल है 2.5 डेसीमीटर, जिसको हमने सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। उसका रेफरेंस हम यहाँ से दे देंगे। And, uh, breadth, breadth of rectangle ये कितना गिवन है, 12 सेंटीमीटर, ओके, इसको बी बोल देते हैं, ये हमारे पास एल है। देयरफॉर अब हमें इसका area फाइंड आउट करना है, area of रेक्टेंगल जो कि किसके इक्वल होता है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ, तो 25 मल्टीप्लाई 12, 25 इंटू 4 होता है हमारे पास 100, सो ये हो जाएगा 300, सो 300 ये तो सेंटीमीटर स्क्वायर में आया, जबकि हमें अब देखिए सेंटीमीटर वाले पोर्शन को देखें तो 300 तो हमें नज़र नहीं आ रहा, that means कि आंसर जो है डेसीमीटर में होगा। अब 300 सेंटीमीटर स्क्वायर 300 डेसीमीटर स्क्वायर के तो इक्वल हो नहीं सकता, तो आंसर आप खुद ही इंडिकेट कर सकते हैं कि 3 पाएगा, यानी कि 3 डेसीमीटर। तो ये बना कैसे, देखिए एक डेसीमीटर में 10 सेंटीमीटर हैं, तो एक सेंटीमीटर में कितने होंगे, टेन जो है वो राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा डिवाइड में, तो वन बाई टेन डेसीमीटर। तो जबकि यहाँ तो दो सेंटीमीटर है, दैट मीन्स कि हमें इसको दो बार दस से डिवाइड करना पड़ेगा, यानी कि हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये किसमें बदल जाएगा, डेसीमीटर में बदल जाएगा, और क्योंकि इसका स्क्वायर था तो इसका भी स्क्वायर बन जाएगा। क्लियर। तो अब देखिए खुद ही कैंसिल होके क्या बच गया, थ्री डेसीमीटर स्क्वायर। तो option A, sorry D, option D is the right option. Clear. So यहाँ हमने कन्वर्सन भी देख लिया, ये कन्वर्सन जो है काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है आगे के क्वेश्चंस के लिए। चलिए नेक्स्ट करते हैं वन डेकामीटर। अब ये डेकामीटर क्या है, ये डेकामीटर एक्चुअल में हमारे पास डेसीमीटर से नेक्स्ट क्वांटिटी है। देखिए उसी में एक्सप्लेन कर देता हूँ यहाँ पर। सो, अब अगर हम दस मीटर को कंबाइन करें तो एक डेकामीटर बनता है। ठीक है। सो, एक डेकामीटर हमें पता चल गया किसके इक्वल है, दस मीटर्स, दस मीटर के इक्वल है, है ना। तो यहाँ पर हम इस वन डेकामीटर को लेकर चलें तो इसका तो स्क्वायर है, है ना। तो अगर हम अब इसको सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग देखें तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर इसको डेकामीटर को मीटर में बदलना पड़ेगा, फिर मीटर को हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, या आप डायरेक्टली कन्वर्सन देखें तो एक डेकामीटर में दस मीटर, दस मीटर में दस डेसीमीटर, दस डेसीमीटर में फिर एक एक डेसीमीटर में दस दस सेंटीमीटर। तो दैट मीन्स कि एक डेकामीटर में दस मल्टीप्लाई दस मल्टीप्लाई दस यानी कि थाउजेंड सेंटीमीटर हो जाते हैं। ठीक है, सो ये हमारे पास क्या बन गया, वन थाउजेंड सेंटीमीटर। अब मैंने इसको इतना दूर क्यों लिखा है, क्योंकि देखिए ये डेकामीटर स्क्वायर है, है ना। दैट मीन्स कि हमें इसको थाउजेंड से दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, किसको, वन को। तो हमने थाउजेंड से दो बार मल्टीप्लाई किया तो दो बार सेंटीमीटर आ गया। दो बार सेंटीमीटर का मतलब क्या हो गया, पावर दो हो गई। ओके, सो अब ये किसके इक्वल बन गया, one two three four five six, यानी कि ये बन गया टेन लाख। तो यहाँ देखें फर्स्ट पार्ट में बिल्कुल ये टेन लाख सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल आ रहा है। ठीक है, तो अब हमें इसको ये देखना है कि क्या सेकंड ऑप्शन भी सही है या नहीं है। ठीक है, सो अब ये देखिए कि जो एच ए है वो हेक्टेयर को रिप्रेजेंट करता है। क्लियर, और एक डेकामीटर में हमारे पास ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन हेक्टेयर होते हैं।
या इसको हम ऐसे लिखें वन अपॉन हंड्रेड हेक्टेयर होते हैं, ठीक है, किसमें, वन डेकामीटर में। तो हंड्रेड को अगर हम इस तरफ शिफ्ट करें तो इस तरफ आके ये क्या बन जाएगा, हंड्रेड डेकामीटर। तो हंड्रेड डेकामीटर कितने के इक्वल होता है, वन हेक्टेयर के इक्वल होता है। क्लियर? सो <clears throat> वैसे ये हमारे पास ठीक है किलोमीटर वाली ही सिचुएशन है, हेक्टेयर और किलोमीटर जो है हमारे पास, क्योंकि वन डेकामीटर में भी हमारे पास ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन किलोमीटर भी होता है और इतना ही हेक्टेयर भी होता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, सेम चीज़ें चलेंगी। सो यहाँ पर आप लेके चल सकते हैं कि hundred decametre is equal to one hectare और वन किलोमीटर। क्लियर? सो इसका ऑप्शन ए जो है वो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है। एक सेकेंड, कुछ गड़बड़ लगती है कि यहाँ पर एक मैं यहाँ कुछ गड़बड़ कर गया। वन हेक्टेयर सही है ना, सही था, सही था। आई थिंक गड़बड़ यहाँ आ रही है। एक्चुअली ये जो है हमारे पास हेक्टेयर जो वो area होता है, मैं गलत इन्फॉर्मेशन दे गया, माय मिस्टेक। देखिए एक्चुअली में हमारे पास हेक्टेयर जो है वो तो हम्म, क्या नाम है, area में होता है। देखिए यहाँ मैं सॉरी, देखिए ये मैं गलत बता गया इधर, माय मिस्टेक। एक्चुअली ये तो डायरेक्टली ऑप्शन से हट जाएगा क्योंकि जो हेक्टेयर है वो हेक्टेयर तो area को रिप्रेजेंट करता है, और फिलहाल हम लेके तो चल रहे हैं बेसिकली कि वन स्क्वायर डेकामीटर, तो यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन लिखी थी one decametre is equal to one hectare, अगर उसको हमें सही करना है तो मेरे को यहाँ पर वन डेकामीटर स्क्वायर करना पड़ेगा, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, क्योंकि अब स्क्वायर लगने से ये किस में बदल जाता है, area में बदल जाता है। क्लियर? लेकिन मैंने यहाँ पर स्क्वायर नहीं लिखा था जिसकी वजह से वो एक लेंथ बन गई थी, है ना, क्योंकि अगर मैं यहाँ से दो हटा देता हूँ तो ये क्या बन गई, एक लेंथ, जबकि यहाँ पे स्क्वायर लग जाता है तो वो क्या बन गई, एक area, area की यूनिट। ओके, सो area जो है area के ही इक्वल हो सकता है, तो वो यहाँ तो ठीक था लेकिन मैंने यहाँ पर वन हेक्टेयर लिख दिया था, वो गलत था, ठीक है। सो ये वन किलोमीटर के इक्वल हो सकता है क्योंकि ये अब लेंथ है, मैंने यहाँ पर स्क्वायर नहीं लिखा है, ठीक है। लेंथ इस लेंथ के इक्वल हो सकती है, किलोमीटर भी एक लेंथ ही होती है, क्लियर। सो फिलहाल यहाँ पर ये चीज़ तो हमने देख ली कि वन डेकामीटर जो है वन हेक्टेयर के इक्वल नहीं हो सकता है, ये zero point zero one hectare के इक्वल होता है। तो option A is the right option. ये जो कन्वर्सन जो चल रही है इस कन्वर्सन का ध्यान रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, जब भी ज़रूरत पड़ेगी हम इनकी हेल्प लेते रहेंगे, ठीक है। कॉपी कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट करते हैं, थर्ड पार्ट क्या है, वन एकड़ ये किसके इक्वल होता है वो चीज़ हमें देखनी है। area वाइज अब काम चल रहा है, ठीक है। सो वन एकड़ जो है वो हमारे पास हंड्रेड डेसीमीटर या हंड्रेड डेकामीटर या ये सेंटीमीटर में कुछ कन्वर्ट किया हुआ है। वैसे ये एकड़ तो नहीं है, एकड़ तो एक्चुअल में ए सी आर ई ऐसा कुछ लिखा जाता है। ये स्टैंडर्ड इंस्ट्रक्शन ही है मेजरमेंट की, कुछ अमेरिकन सिस्टम के रूप में है, जो कि एक्चुअल में किसके इक्वल दी गई है। तो इसको स्टेप बाय स्टेप करते हैं। देखिए ये डायरेक्टली तो नहीं निकाली जा सकती है, हम इसी चीज़ की हेल्प लेते हैं। One A A R E actual में किसके इक्वल होती है, ये होता है हमारे पास वन बाय हंड्रेड हेक्टेयर के इक्वल होती है। हम वहाँ से इसकी इंफॉर्मेशन निकालते हैं, या इसको ऐसे भी लेकर चल सकते हैं कि ये हंड्रेड मीटर स्क्वायर के इक्वल हो सकती है। अगर आप बुक की हेल्प लें तो बुक के सेवन चैप्टर के बिल्कुल फ्रंट पेज पे ये इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। अभी तो करंटली तो मेरे पास बुक है नहीं, सो मैं दिखा नहीं पाऊँगा फ़िलहाल के लिए। सो वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। सो वन ए area को रिप्रेजेंट करता है वैसे तो, तो ये हंड्रेड मीटर स्क्वायर के इक्वल आ गया, ठीक है। फिर अब मीटर स्क्वायर को हम नोटिस करें तो मीटर स्क्वायर हमारे पास किसी भी ऑप्शन में है नहीं, तो मीटर को हम कन्वर्ट कर लेते हैं डेसीमीटर में कन्वर्ट करके देखते हैं। तो एक मीटर स्क्वायर में हंड्रेड डेसीमीटर होते हैं, ठीक है, डेसीमीटर स्क्वायर एक्चुअली। तो हमने इसको जब मल्टीप्लाई किया तो ये तो बन गया कितना, टेन थाउजेंड डेसीमीटर स्क्वायर, जबकि डेसीमीटर स्क्वायर के साथ तो हंड्रेड दिया गया है, that means कि ऑप्शन ए पॉसिबल नहीं है। और डेकामीटर जो है वो हमारे पास मीटर वाली क्वांटिटी से बड़ा ही होता है, तो ऑब्वियस सी बात है वो भी पॉसिबल नहीं हो सकता था, ठीक है। सो ये भी ऑप्शन से हट गया। अब हम इसको सेंटीमीटर तक लेकर जाने की सोचते हैं कि एक डेसीमीटर में हंड्रेड ही सेंटीमीटर स्क्वायर होते हैं। ये देखिए एक डेसीमीटर में दस सेंटीमीटर है, तो डेसीमीटर स्क्वायर में कितने होंगे, दस गुना दस, दो बार दस से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि ये आ गया। तो that means कि अब हमारे पास चार पाँच छः यानी कि टेन लाख सेंटीमीटर स्क्वायर बन गए। तो यहाँ हम देख रहे हैं सेंटीमीटर स्क्वायर के साथ दो चार और छः, छः से ज़्यादा जीरोज़ हैं, that means कि ऑप्शन सी भी नहीं हो सकता। तो हमारे पास डी बचा फ़िलहाल वैसे तो, ठीक है। बाकी इसको चेक कर लेते हैं कितने जीरोज़ इसमें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ जीरोज़ हैं। चेक करते हैं, छः जीरोज़ तो हमारे पास पहले से ही है, ठीक है। अब देखिए इस सेंटीमीटर स्क्वायर को एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होते हैं, तो एक सेंटीमीटर स्क्वायर में कितने मिलीमीटर स्क्वायर हुए, दस और दस, सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, तो देखिए हमारे पास भी तीन चार पाँच छः सात आठ जीरोज़ तैयार हो गए, है ना, millimetre square. So option D is the right option. Starting के ये जो तीन क्वेश्चन हैं, I think तीन ही होंगे, हाँ आगे तो सोल्वेबल क्वेश्चंस आ गए। ये सारे मेजरमेंट से रिलेटेड थे, काफ़ी अगर ध्यान ना दें तो ये कंफ्यूजिंग टाइप के हो सकते हैं। यहाँ पर हमने इनकी सीक्वेंस बना ली है वैसे तो, कि किस तरह से ये स्टेप बाय स्टेप कौन सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और उससे बड़ा, ये चलता जाता है। लेकिन आपको ध्यान किस वे में रखना है, ये जो ए आर ई आ रहा है हमारे पास एक area से रिलेटेड यूनिट ही है, स्टैंडर्ड यूनिट होती है। और इसी तरह से एक एकड़ भी होता है, एकड़ में, एकड़ एक्चुअल में ज़्यादा बड़ा area होता है हमारे पास, ठीक है। सो हेक्टेयर एक डिफरेंट चीज़ें होगी। सो area के डिफरेंट केसेस जो हैं वो आपको थोड़े से ध्यान रखने पड़ेंगे, ए आर ई, एकड़ और हेक्टेयर से रिलेटेड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करते हैं फोर्थ। फोर्थ हमारे पास इसका एक फिगर दिया गया है, given at right shows that a square A is reduced to square B. During this information the area, uh, sorry information नहीं है, रिफॉर्मेशन है। ये कहा गया है the area reduced is twenty, forty, thirty six और थर्टी परसेंट, कि कितना परसेंट area जो है वो रिड्यूस हुआ है। तो सिंपल सा तरीका इसका रिड्यूस चेक करने का, रिड्यूस्ड area निकाल लेते हैं सबसे पहले तो, ठीक है। कैसे रिड्यूस area निकालने के लिए हम क्या करेंगे, area of bigger square minus area of smaller square, ठीक है। सो बिगर स्क्वायर का area हमारे पास क्या होता है, साइड स्क्वायर ही होता है, लेकिन उसकी साइड कितनी है, x. So x square minus smaller जो स्क्वायर है उसकी साइड है फोर बाय फाइव एक्स, तो उसका स्क्वायर, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो देखिए sixteen by twenty five x square, LCM ले लें, एलसीएम हमारे पास कितना आ रहा है ट्वेंटी फाइव, तो ये बन गया twenty five x square minus sixteen x square. तो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन कितना आ रहा है nine by twenty five x square. तो ये तो रिड्यूस्ड area हो गया। तो अब ये जो रिड्यूस्ड area है वो परसेंटेज वाइज कितना है वो हमें पता करना है। So percentage of reduction, reduction की परसेंटेज पता करनी है। तो सिंपल सा फॉर्मूला है हमारे पास क्या, reduced area divided by area of bigger square, है ना, और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं हंड्रेड परसेंट से, क्योंकि परसेंटेज में बदलना है हमें इसको। सो देखिए रिड्यूस्ड area कितना है nine by twenty five x square, और इसको डिवाइड किससे करना है, जो ओरिजिनल सबसे बड़ा area था जो कि एक्स स्क्वायर था, और इसको मल्टीप्लाई किससे कर रहे हैं हंड्रेड परसेंट से। तो देखिए एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर ऊपर नीचे कट गया, हमारे पास क्या बच रहा है nine by twenty five multiply hundred percent. पच्चीस से अब सौ को कैंसिल करें तो फोर, तो हमारे पास कितना आ गया थर्टी सिक्स परसेंट, यानी कि थर्टी सिक्स परसेंट जो है ऑप्शन कौन सा है, C, option C is the right option. Clear. So ये था अपना फोर्थ, हाँ फोर्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए नेक्स्ट करते हैं। The area of the rhombus A B C D shown in the adjoining figure. एक एडजॉइनिंग फिगर है और उसमें हमें कुछ मेजरमेंट दी गई है। तो मेजरमेंट में हम नोटिस करें कि हमें ये वाली साइड दी गई है, ठीक है, ओ बी, और फिर ए बी भी दिया गया है। तो यहाँ हम एक रोम्बस की प्रॉपर्टी की हेल्प लेंगे कि देखिए गिवन में आप बता सकते हैं कि क्या है, given O B is equal to sixty three centimetre and A B is equal to sixty five centimetre. Okay, अब हम यहाँ पर एक चीज़ मेंशन कर देते हैं, we know that Diagonals of rhombus, diagonals of rhombus bisect each other, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं एट राइट एंगल, और वो भी परपेंडिकुलर पर, है ना। देयरफॉर हम बोल सकते हैं triangle O A B is right angled triangle, right angle triangle, right angle at, किस पर राइट एंगल है वो और बता देते हैं, राइट एंगल एट ओ, ओ पर राइट एंगल बनेगा, है ना। तो अब ये देखिए, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है ओ ए बी, तो यहाँ पर हम पाइथागोरस यूज कर सकते हैं। Therefore using Pythagoras theorem on triangle A O B या ओ ए बी, आप कुछ भी लिख सकते हैं। और इसमें पाइथागोरस थ्योरम किसके इक्वल होगी, हाइपोटेनस स्क्वायर। तो हाइपोटेनस कौन है इसमें, A B. So A B square is equal to base O A या ओ बी किसी को मान लीजिए, एंड प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर, है ना। तो अब इसमें जिसकी जो वैल्यूज़ हमें पता है वो हम रख देते हैं। ए बी सिक्सटी फाइव है, ओ ए फाइंड आउट करनी है, है ना, और ओ बी हमें सिक्सटी थ्री दे गई है। सो, अब हम यहाँ पर इनका सिंप्लीफिकेशन कर लेते हैं। तो सिक्सटी फाइव का स्क्वायर तो हमारे पास कितना जाएगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, छः को सात से मल्टीप्लाई कर लेते हैं फोर्टी टू। तो ये तो हमारे पास आ गया सिक्सटी फाइव का स्क्वायर। अब हम इसको कर लेते हैं सिक्सटी थ्री का स्क्वायर। तो सिक्सटी थ्री का स्क्वायर हमारे पास किसके इक्वल आ जाएगा, नौ अट्ठारह आठ छः छत्तीस सैंतीस, तो ये हमारे पास नौ सोलह आठ नौ ये आ रहा है कोई कुछ ऐसा, यानी कि ये बन रहा है थ्री नाइन सिक्स नाइन, जो कि ओ ए की वैल्यू हमें प्रोवाइड करवा सकता है अगर हम इसको अब इधर शिफ्ट कर दें, जो कि थ्री नाइन सिक्स थ्री, मैंने स्पेस कम छोड़ा सॉरी। सो अब हम इसको सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, तो five minus three two and twelve six, एक सेकेंड, सिक्सटी फाइव, हम्म, ठीक है, सो 2 6, फिर से कैरी 11 माइनस 9, फिर से 2, 3 माइनस 3 0। सो ओ ए स्क्वायर। सो ओ ए की वैल्यू अब हमारे पास कितनी आ रही है? ओ ए अब यहाँ पर कम्प्लीटली दो सौ बासठ तो एक्चुअली किसी का स्क्वायर नहीं होता है। कहाँ गलती हुई है? ओके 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 ओके, गलती यहाँ हो रखी है। ये 3969 है, है ना। सो यहाँ पर मिस्टेक हो गई। सो उसकी वजह से 3969 को हमें सब्ट्रैक्ट करना था। सो 5, 15 माइनस 9, 6, 1, 11 माइनस 5, सॉरी 6, 5, और ये हमारे पास कितना आ गया 2। तो अभी देखिए 256 हमें पता है 16 का स्क्वायर होता है, तो यहाँ पर ओ ए, ओ ए किसके इक्वल आ जाएगा 16 के। तो अब हम ऊपर एक बात लेके आए थे, डायगोनल जो है वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो डायगोनल ए सी जो है वो किसके इक्वल होगा, इस ओ ए के 2 टाइम के इक्वल। और जो पूरा बी डी है वो बी डी किसके इक्वल होगा, वो इस ओ बी के इक्वल होगा, है ना। तो वहाँ पर हम ए सी और इनकी वैल्यूज़ को निकाल लेते हैं। मैं यहाँ कर देता हूँ थोड़े स्पेस की वजह से। देयरफॉर ए सी किसके इक्वल हो जाएगा, 2 टाइम ऑफ ओ ए, और ओ ए हम अभी अभी निकाल के आए हैं 16, जो कि कितना आ गया 32, मेजरमेंट सेंटीमीटर में चल रही है। एंड बी डी, बी डी किसके इक्वल होगा, 2 टाइम ऑफ ओ बी के इक्वल होगा, और ओ बी हमें शायद से 63 गिवन है, है ना। यस, सो 63 का स्क्वायर 126 सेंटीमीटर हो गया। तो अब देखिए हमारे पास दोनों डायगोनल आ गए हैं। अब हमें डायगोनल्स के थ्रू इसका क्या निकालना है, area निकालना है। So area of rhombus, therefore area of rhombus A B C D, इसका एक फॉर्मूला होता है डायगोनल्स के थ्रू। क्या फॉर्मूला होता है, half multiply diagonal 1 multiply diagonal 2, है ना। सो इनकी वैल्यूज़ को हमने रख दिया। ए सी कितना है, ए सी हमारे पास 32 के इक्वल है और बी डी 126 के इक्वल है। सो 2 से 32 को कैंसिल करें तो 16। अब हमें 126 को किससे मल्टीप्लाई करना है, 16 से मल्टीप्लाई करना है। तो ये हमारे पास कितना आ रहा है, 6 12 3 5 और 1 कैरी 7, तो 6 2 1, ये आ गया 6 1 0 2। तो हमारे पास area कितना आ रहा है, 2016 सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल आ रहा है, यानी कि option A is the right option.
ओके, सो डायगोनल्स के थ्रू हमने रोम्बस का एक और फॉर्मूला देखा, half of diagonal one multiply diagonal two, दोनों डायगोनल्स का प्रोडक्ट करके उसका हाफ कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट करते हैं, the sides of a rhombus with diameters X and Y. तो यहाँ पर जो डायमीटर है वो एक्चुअल में डायगोनल्स की बात कर रहा है कि मान लीजिए एक कोई हमारे पास रोम्बस है, ठीक है, और उस रोम्बस के डायगोनल्स हमें एक एक्स और एक डायगोनल वाई दिया गया है, ठीक है। तो मान लीजिए ये ए बी सी डी ऐसे है ये, अ, रोम्बस, तो उसका जो ए सी है अकॉर्डिंग टू फिगर मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ, तो ए सी हमें एक्स कंसिडर किया है एंड बी डी जो है वो वाई कंसिडर किया है। क्लियर? सो ऐसे में अब हमें बताना है कि उसकी साइड क्या होगी, यानी कि हमें कोई एक साइड फाइंड आउट करनी है, A B B C C D D A, तो ऑटोमेटिकली सारी साइड पता चल जाएंगी क्योंकि वो एक रोम्बस है तो सारी साइड इक्वल होती है। तो अब हम वही लॉजिक यूज़ करते हैं, कौन सा, we know that वाला, ये वाली लाइन, ठीक है। तो इस लाइन को हम एज इट इज़ यहाँ से यूज़ कर लेते हैं, हमें एग्जैक्टली इस चीज़ की ज़रूरत है, ठीक है। सो इसको मैं यहाँ पर यूज कर लेता हूँ। तो इसका फ़ायदा क्या होगा, इसके थ्रू हम बोल सकते हैं देयरफॉर ओ बी, बीच में जो पॉइंट है इसको ओ बोल देते हैं, ओ बी, ओ बी एक्चुअल में हाफ ऑफ बी डी के इक्वल होगा, और बी डी क्या है, वाई है, एंड ओ ए, ओ ए किसके इक्वल होगा, हाफ ऑफ ए सी के, और ए सी किसके इक्वल है, एक्स के इक्वल है। Now using Pythagoras theorem on right triangle A O B, फिर से ये एक राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है, है ना, तो हम इस पे पाइथागोरस लगा सकते हैं। देयरफॉर ए बी स्क्वायर किसके इक्वल होगा, O A square plus O B square के, है ना। सो ओ ए स्क्वायर किसके इक्वल है, ओ ए किसके इक्वल है भाई, ओ ए हम निकाल के आए हैं हाफ ऑफ एक्स, तो उसका स्क्वायर, ओ बी किसके इक्वल है, हाफ ऑफ वाई, तो उसका स्क्वायर। तो अब इनको हम सॉर्ट आउट करें तो ये किसके इक्वल आ रही है, one by four x square, plus one by four y square. इन दोनों में से वन बाई फोर कॉमन ले लें, क्या बच रहा है, x square plus y square. तो ये तो वैल्यू किसकी आ रही है, ए बी स्क्वायर की आ रही है, है ना। तो लेकिन हमें तो वैल्यू सिर्फ ए बी निकालनी है, that means कि साइड निकालनी है। तो दूसरी तरफ राइट साइड का क्या होगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो देखिए वन बाई फोर का स्क्वायर तो क्या हो जाएगा, वन बाई टू, सॉरी मैं स्क्वायर बोल गया, स्क्वायर रूट, और x square plus y square का भी क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट हो जाएगा। तो ये बन गया x square plus y square का होल स्क्वायर रूट, जो कि आप नोटिस करोगे किससे मैच कर रहा है, ये मैच कर रहा है डी पार्ट से, है ना, option D. So option D is the right option. Clear. चलिए क्वेश्चन छोटे-छोटे लग रहे हैं लेकिन इनको डिटेल वाइज में समझने में टाइम ज़्यादा लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। If the length of the diameter, फिर से डायमीटर की बात चल रही है, डायगनल्स की ही बात है एक्चुअल में ये, कि एक रोम्बस के डायगनल्स की लेंथ हमें 70 और 24 दी गई है रिस्पेक्टिवली, तो उसका पैरीमीटर क्या होगा। बिल्कुल सेम एज इट इज़ हमें करना है, बस एक्स और वाई के रिप्लेसमेंट में यूँ समझिए कि हमें क्या यूज़ करना है, नंबर्स यूज़ करने हैं सिर्फ एक्स और वाई के रिप्लेसमेंट में, और बाकी सारा पोर्शन हमें एज इट इज़ यूज़ करना है। सो उसको हम एडजस्ट कर देंगे, नॉट टू वरी, ठीक है। तो देखिए यहाँ हमें रोम्बस के डायगनल्स एक 70 सेंटीमीटर दिया गया है, 70 सेंटीमीटर, और एक दी गई है 24 सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैं यहाँ भी इनको चेंज कर देता हूँ, 70 एंड 24। सो जो यहाँ आएगा बी डी, वो बी डी कितना है 24, दैट मीन्स कि 12 सेंटीमीटर, और यहाँ एक्स के रिप्लेसमेंट में 70 आ गया, यानी कि 35 सेंटीमीटर। सो बेसिकली अब हमें यहाँ पर ये वैल्यूज़ यूज़ करनी है, तो यहाँ पर चेंजेस आ जाएंगे। चलिए तो वैल्यूज़ रखते हैं। देखिए ओ ए कितना निकला है, ओ ए निकला है हमारे पास 35, सो 35 स्क्वायर, ओ बी इज़ 24 था तो ये बन गया 12, 12 स्क्वायर, 35 का स्क्वायर हो जाएगा 1225, और 12 का स्क्वायर होता है 144। तो ये कितना आ रहा है हमारे पास 1369। तो ये 37 का होना चाहिए, 37 है ऑप्शन में कहीं, 37 का स्क्वायर, किसका 1369 होना तो चाहिए। चलिए ट्राई करते हैं, क्योंकि हमें इसका स्क्वायर रूट निकालना है ना, और लास्ट में 9 आ रहा है, उस 9 से अंदाज़ा लगा रहे हैं भाई 7 का स्क्वायर करने से लास्ट में 9 आता है। Seven thirty seven into thirty seven, तो चलिए करते हैं स्टार्ट। 49, 9, 4 कैरी, 21, 25 और 21, 1, 2, 9, 11 और ये 1369, देखिए बन गया एग्जैक्टली। That means कि ए बी जो है वो किसके इक्वल आ जाएगी, 37 सेंटीमीटर के इक्वल आ जाएगी। लेकिन हमें यहाँ पर पैरीमीटर निकालना है, अब सिर्फ साइड नहीं निकालनी, पैरीमीटर निकालना है। देयरफॉर पेरीमीटर ऑफ रोम्बस किसके इक्वल हो जाएगा, 4 टाइम ऑफ 37। सो सेवन अट्ठाईस दो बारह दो चौदह, वन फोर्टी एट सेंटीमीटर है कोई? यस, बी ऑप्शन, यानी option B is the right option. Okay, चलिए नेक्स्ट करते हैं। Area of an equilateral triangle is, तो इनमें से देखिए कौन सा इक्विलेटरल ट्राइंगल का फॉर्मूला होता है। बेसिकली वैसे तो ये होता है D root three by four side square. बाकी आप इसको ट्राई करना चाहें तो herons formula में साइड्स की वैल्यूज़ रख के देख सकते हैं। तो देखिए मान लीजिए हमारे पास एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है जिसकी सारी साइड्स कैसी हैं, ए ए ए के इक्वल है। Okay, answer, so sides of let कर लेते हैं, let sides of equilateral triangle, equilateral triangle किसके इक्वल, ए के इक्वल मान लेते हैं। Therefore semi perimeter, semi perimeter किसके इक्वल आ जाएगा, A plus A plus A by two, यानी कि थ्री बाई टू ए है ना, थ्री ए बाई टू कुछ भी बोल दीजिए। देयरफॉर now हम एक एक करके S minus A, S minus B और एस माइनस सी की वैल्यू निकालें तो आप नोटिस करोगे कि हमारे तो एस की वैल्यू रख देते हैं एक बार पहले, जो ए बी सी है वो तो सारे के सारे ए के ही इक्वल है, ए बी सी यानी कि हमारी तीन साइड्स। तो अब हम इनका अगर एलसीएम लें तो एलसीएम कितना आ रहा है 2, तो ये कितना बन गया three A minus two A, जो कि किसके इक्वल आ रहा है ए बाई टू के इक्वल, यानी कि सेकंड ऑप्शन भी ए बाई टू के इक्वल रिजल्ट देगा और थर्ड भी। तो अब हम इनका area निकालें, देयरफॉर area of triangle किसके इक्वल आएगा, root of S, S minus A, S minus B, S minus C. तो देखिए एस की जगह हम यहाँ पर एस की वैल्यू रखते हैं, एस किसके इक्वल है three by two A multiply, फिर बाकी values A by two multiply A by two multiply A by two. तो देखिए two into two, two into two, so ये जो डिनोमिनेटर से टू है दो बार बाहर आ गया। न्यूमरेटर से देखिए ए का एक पेयर बन रहा है, ए का एक और पेयर बन रहा है, तो ए के दो पेयर बन रहे हैं, तो ये दोनों वैल्यूज़ भी बाहर आ गई। रूट के अंदर क्या रह गया, सिर्फ थ्री। तो रूट थ्री को चलिए पहले लिख लेते हैं, नीचे टू इंटू टू क्या है फोर, फोर लिख लिया, तो ए इंटू ए बचा क्या होगा ए स्क्वेयर। तो अब ए एक्चुअल में है क्या चीज़, ए हमारे पास ट्रायंगल की साइड है, तो यानी कि हम इसको साइड लिख सकते हैं, तो साइड का स्क्वायर। तो देखिए बन गया ना हमारे पास ऑप्शन डी। तो इस फॉर्मूले को आप herons formula से प्रूव भी कर सकते हैं कि हाँ ये root three by four side square कैसे आया। क्लियर है, ये था एट्थ क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट करते हैं ninth. If the volume of the cube हमें दिया गया है, उसका सरफेस area हमें फाइंड आउट करना है। सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए लेट कर लेते हैं। Let the side of cube, cube की जो साइड है उसको लेट कर लिया two seven four four, sorry side को ए ही मान लेते हैं। Now volume, volume of cube कितना गिवन है, टू सेवन फोर फोर गिवन है। सो, जबकि वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, साइड cube होता है, और ये टू सेवन फोर फोर हमें दे रखा है। तो अब ऐसा करते हैं कि टू सेवन फोर फोर के प्राइम फैक्टर कर लेते हैं, टू सेवन फोर फोर, क्योंकि हमें cube में क्या, क्या नाम है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड ही पता होता है। तो वन थ्री सेवन टू ये फिर से टू से डिवाइड हो जाएगा, तो कितना आ रहा है सिक्स एट सिक्स, फिर से टू से डिवाइड हो सकता है थ्री फोर थ्री। अब तो ये सेवन से डिवाइड होगा, ये सेवन का cube है एक्चुअल में फोर्टी नाइन। ये याद हो गया, जब स्क्वायर स्क्वायर रूट वाला चैप्टर किया था तब ये याद हो चुके हैं। तो two multiply two multiply two और सेवन मल्टीप्लाई सेवन मल्टीप्लाई सेवन, यानी कि जब अगर हम यहाँ से अब ए निकालेंगे तो ए cube की वैल्यू थी तो ए निकालेंगे तो हमारे पास एक ट्रिपलेट में से एक वैल्यू निकल कर आ जाएगी, है ना। तो ये कितना आ गया, ये आ गया फोर्टीन, और मेजरमेंट सेंटीमीटर में चल रहा है तो सेंटीमीटर में आ गया। ओके, तो अब देखिए हमारे पास साइड पता चल गई है, तो अब हम सरफेस area निकाल सकते हैं। देयरफॉर जब कुछ नहीं बोला गया होता तो उस कंडीशन में टोटल ही निकाला जाता है, total surface area of cube किसके इक्वल होगा? Six time of side square. So six time of side, side कितनी है? चौदह, तो चौदह का स्क्वायर, और चौदह का स्क्वायर कितना होता है? One ninety six. So one ninety six को अब हम छः से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, छः छः छत्तीस, तीन चौवन, सत्तावन, पाँच और ग्यारह, तो ये आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर। किससे मैच कर रहा है? ऑप्शन बी से मैच कर रहा है। Option B is the right option. Clear? चलिए नेक्स्ट टेंथ, इस बार हमें सरफेस area दिया गया है, लेकिन स्टार्टिंग हम वैसे करेंगे, let side of cube, measurement centimetre में चल रही है तो उसको सेंटीमीटर में चलने देते हैं। नाउ हमारे पास सरफेस area दिया गया है, सरफेस area ऑफ cube जो कि कितना दिया गया है 1734 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये किसके इक्वल होता है? Six time of side square, अभी अभी करके आए हैं, है ना, 1734। तो अब जो छः है वो छः दूसरी तरफ जाकर क्या करेगा? डिवाइड करेगा। सो ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई? छः से इसको हम डिवाइड कर देते हैं तो ये आता है हमारे पास छः दूनी बारह, पाँच आठ चौवन और ये अड़तालीस और नौ, नौ, ये आ गया। और जो 289 है वो 289 एक्चुअल में हमारे पास 17 का स्क्वायर होता है। ये डायरेक्टली इसलिए बोला जाता है कि आपको लगभग 30 तक के जो स्क्वायर हैं वो याद होने चाहिए। तो आपके पास साइड आ चुकी है, तो अब हम इसका वॉल्यूम बड़े आराम से निकाल सकते हैं। सो वॉल्यूम ऑफ cube किसके इक्वल हो गया? साइड cube के इक्वल हो गया, तो यानी कि 17 cube के इक्वल। तो देखिए अभी अभी हम 289 17 का स्क्वायर बोल के आए थे, यानी कि इसका cube करना है, तो cube में से 289 तो 17 का स्क्वायर हो गया, इसको और 17 से हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये तिरसठ तीन छः दस दो चौदह छः बीस, तो हमारे पास, अ, 289, ये कितना आ गया 3194, तो ये बन रहा है 4913 सेंटीमीटर cube. किससे मैच कर रहा है? पहले पार्ट से ही मैच कर रहा है, ऑप्शन ए से। क्लियर? सो ये था अपना टेंथ क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट करते हैं ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन आ गए अब। ओके, फर्स्ट है the volume of a water tank is measured in square unit. Volume, volume को कभी भी स्क्वायर यूनिट के साथ मेजर नहीं किया जाता, cube यूनिट के साथ मेजर किया जाता है। That means कि ये एक फॉल्स स्टेटमेंट है। क्लियर? नेक्स्ट है a square is a special type of rhombus. Yes, rhombus को अगर हम क्या कर दें, थोड़ा सा स्ट्रेट कर दें, रोम्बस एक्चुअल में कुछ ऐसा सा होता है जिसकी चारों साइड तो इक्वल होती है लेकिन थोड़ा सा टेढ़ा होता है। अगर हम इसको थोड़ा सा स्ट्रेट कर दें तो वो एक स्क्वायर शेप बन जाती है। तो स्क्वायर जो है वो स्पेशल केस ही है, ये एक ट्रू स्टेटमेंट है। If the radius and the height of the cylinder are respectively R S, then its total surface area जो है टू पाई आर एस। बिल्कुल गलत है। टोटल सरफेस area का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, two pi R multiply R plus H के इक्वल होता है। क्लियर? जिसमें, अ, टू पाई आर एच हमारा curved सरफेस area होता है और टू पाई आर स्क्वायर ऊपर और नीचे के स्क्वायर जो ढक्कन होते हैं वो कवर अप करने के लिए उनका होता है सर्कल शेप में। ओके, फोर्थ है the area of a rhombus is half the product of its diagonal. बिल्कुल सही है, ये अभी अभी हम करके भी आए हैं, इसकी हेल्प लेकर आए हैं, है ना। फिफ्थ है if each side of a cuboid is doubled its volume become 8 time. तो अगर किसी cuboid की हर साइड को डबल कर दें तो उसका जो वॉल्यूम होगा वो वॉल्यूम 8 गुना हो जाएगा। क्या ये सही है? फटाफट चेक कर लेते हैं। मान लीजिए एक <clears throat> cuboid है जिसकी लेंथ है 1, ब्रेड्थ 2, height 3 है, तो इसका वॉल्यूम कितना आ रहा है, इनका मल्टीप्लाई करने से 6 आ रहा है। ठीक है, अब कोई दूसरा cuboid है उसकी साइड हम कर देते हैं डबल, 1 का डबल 2 कर देते हैं, 2 का डबल 4 कर देते हैं और 3 का डबल 6 कर देते हैं। तो अब इनका प्रोडक्ट देखते हैं कि हमारे पास कितना आ रहा है, छः चौक चौबीस, चौबीस और दो अड़तालीस। तो क्या 48 इस 6 का 2 टाइम है? बिल्कुल है भाई, ये तो सही आ रहा है, है ना। That means कि ये एक ट्रू स्टेटमेंट है। तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप ट्राई करके देख सकते हैं। ओके, सिक्स्थ है the space और region occupied by a body is called its volume. बिल्कुल सही है, ये भी ये एक ट्रू स्टेटमेंट है कि कोई बॉडी जो है, बॉडी मतलब आपकी मेज, कुर्सी या खुद, आप खुद भी समझ सकते हैं खुद को कि वो जो जगह कवर करता है पूरे इस हवा में, इस स्पेस में, तो उसको वॉल्यूम बोला जाता है उसका। बिल्कुल सही है। सेवन्थ है the curved surface which joins the two bases of a right circular cylinder is called its total surface. बिल्कुल गलत है ये। The curved surface which join the two bases of a seventh of a cylindrical which joins the two, उनको टोटल सरफेस नहीं बोला जाता, वो जॉइनिंग जो है वो एजेस होते हैं दो अलग-अलग जो सरकमफ्रेंस बनती है उस बेस की। तो ये जो है वो एक फॉल्स स्टेटमेंट है। Eighth, if the axis of the cylinder is perpendicular to each cross section, ठीक है, then the cylinder is called right circular cylinder. ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ये कहना चाह रहा है कि भाई सीधी सी बात है कि एक cylinder जो है बिल्कुल हमारे पास इस तरह की शेप का है, ठीक है। तो ये एक राइट सर्कुलर cylinder बोला जाता है। और आपने कई देखे होंगे, कई हमारे पास कुछ इस तरीके से भी कंटेनर होते हैं, थोड़े से कर्विस शेप में, तो इसको राइट सर्कुलर cylinder नहीं बोला जाता है, ठीक है। सो नेक्स्ट है ninth, a cylinder has only one circular end. उसका सिर्फ एक सर्कुलर एंड होता है, नहीं उसके तो दो होते हैं हमारे पास, कितने, एक ऊपर और एक नीचे, इस तरीके से, है ना। तो ये एक फॉल्स स्टेटमेंट है। Ten, the structures that have a definite shape are called solids. बिल्कुल जिसमें एक कुछ गिनने लायक हमारे पास क्या हो, शेप हो, ठीक है, उस तरह के स्ट्रक्चर को सॉलिड बोला जाता है। जैसे cuboid में छः फेसेस होते हैं, है ना, ये जो cylinder है इसमें तीन फेसेस होते हैं, ऊपर नीचे और साइड वाले। तो ये एक ट्रू स्टेटमेंट ही है, क्लियर। तो इधर ट्रू फॉल्स। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स। चलिए फटाफट फिल इन द ब्लैंक्स को भी कवर अप करते हैं। Liquids and gases are measured by, ये लिक्विड और गैसेस जो हैं वो किससे मेजर किए जाते हैं, ये वॉल्यूम से मेजर किए जाते हैं, area से मेजर नहीं हो सकते हैं, ठीक है। Perpendiculars draw from the vertices of a quadrilateral on the diagonal are called, उनको क्या बोला जाता है। इनको वैसे आप एग्जैक्टली मेरे को एक्सरसाइज ध्यान नहीं आ रही है, जो आप इंट्रोडक्शन जब पढ़ोगे इस चैप्टर का तो उसमें स्पेशली इनको बोला गया है ऑफ सेट करके कुछ, ठीक है। इनको ऑफ सेट्स बोला जाता है कि किसी कोई Quadrilateral है और उस Quadrilateral का एक परपेंडिकुलर है, तो जो अदर वर्टेक्स है उन वर्टेक्स से जो परपेंडिकुलर डाले जाते हैं इन डायगोनल्स पर, उन परपेंडिकुलर्स के बारे में बात कर रहा है कि ये जो परपेंडिकुलर हैं इन परपेंडिकुलर को ऑफसेट्स बोला जाता है, clear. Third, area of four walls of a room whose length breadth height are L B H respectively. तो चार वॉल का area का फॉर्मूला बताना है, सिंपल सा है, two time of L plus B multiply H, clear. Volume of the cuboid having dimension something like that is, तो इस cuboid का हमें वॉल्यूम बताना है, तो बेसिकली हमें देखा जाए यहाँ पर 35, 30 और 24 को मल्टीप्लाई करना है। सो 35 और 24 को पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं, चलिए 20 2 12 2 14 और 35 दूनी 70, तो ये हमारे पास फोर एट एट फोर्टी तो यहाँ से आ गया, ठीक है। सो एट फोर्टी में से 84 और 3 का प्रोडक्ट करना हमें, क्योंकि 30 में से 0 भी हम लास्ट में 2 ले लेंगे, ठीक है। सो 12 और 1 24 और 1 25, तो ये हमारे पास कितना आ रहा है 252 लेकिन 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 यहाँ पर इन्होंने पता है क्या गड़बड़ कर रखी है, यहाँ लिख रखा है मीटर cube और यहाँ मेजरमेंट जो दी गई है उनमें ध्यान देंगे तो ये तो किस में है, सेंटीमीटर में। तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो हम इसको क्या करें, एक दो तीन चार पाँच छः से डिवाइड, यानी कि दस लाख से डिवाइड कर दें। तो बेसिकली अब हमें छः जीरोस जो है शिफ्ट करने हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये हमारे पास आ रहा है zero point zero two five two metre square. ठीक है, कन्वर्सन का काम था basically. Next, the cost of painting an open underground tank of three metre long, two metre wide and one point five metre high at some cost. Painting an open underground tank है तो उसको पेंट करने का खर्चा बताना है। और चलिए देखते हैं। तो ये एल बी एच हमें दी गई है, तो सबसे पहले तो हम उसके दीवारों का ओपन, ओपन अंडरग्राउंड टैंक को, यानी कि हमें उसके चार दीवारी के साथ साथ एक तरह से यूँ समझिए हमारे छत पर टंकी होती है जो एक cuboid शेप की जो टैंक होता है उसको करना है, ठीक है, सिलेंड्रिकल टाइप की नहीं। तो हमें पेंट उसके बॉटम पर भी करना होगा। तो पहले two time of L plus B multiply H, ये वाला फॉर्मूला यूज करें। चलिए यहाँ करते हैं two L plus B multiply H और प्लस में उसका बॉटम का क्या हो जाएगा, एल बी। तो देखिए इनकी वैल्यूज रखते हैं, एल है थ्री, बी है टू, ये यहाँ भी रख देते हैं थ्री इंटू टू, और मल्टीप्लाई में एच कितना गिवन है one point five. So three into two five हो गया, one point five into two हो गया हमारे पास थ्री के इक्वल, और थ्री इंटू टू, चलिए नेक्स्ट ही कर देते हैं, पाँच तीन पंद्रह और छः, ये तो कितना आ गया इक्कीस, और पर मीटर स्क्वायर की कॉस्ट कितनी है ट्वेंटी। तो अब इसको हम ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास कॉस्ट आ जाएगा कितना फोर ट्वेंटी। तो चार सौ बीस जो है वो इसकी कॉस्ट आ रही है, ठीक है। Next six, a cuboid whose length breadth height हमें इक्वल दे रखे हैं, तो cuboid एक्चुअल में क्या कहलाएगा, वो एक cube कहलाएगा, सीधा सा आंसर है इसका। तो a trapezium is a dash having one pair of parallel opposite side is a, इसको हम क्या बोल सकते हैं, Quadrilateral बोल सकते हैं, क्योंकि मेन जो स्पेशल नाम था वो तो इन्होंने दे ही दिया, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं quadrilateral. Okay, the space occupied by a solid body is called its volume. अभी तो दिया था इन्होंने, सेम फिर से दे दिया। The volume of a cube of side one centimetre, volume का फॉर्मूला क्या होता है, वन cube, तो वन cube वन के इक्वल हो जाएगा, है ना, तो इसका वॉल्यूम किस में आ जाएगा, वन सेंटीमीटर cube में, simple. The structures having a definite shape are called, अभी तो आया था ये सॉलिड वाला, सॉलिड ही बोला जाता है, है ना। आर कॉल्ड, आर है तो सॉलिड्स बोल देते हैं, आर कॉल्ड सॉलिड्स। क्लियर? तो ये था अपना फिल इन द ब्लैंक्स। चलिए नेक्स्ट करते हैं मैच द फॉलोइंग, कितने हैं, फिर असर्शन रीजन भी है। चलिए मैच द कॉलम को कंप्लीट करते हैं। क्या हो गया, बैक हो गया आई थिंक, कोई बात नहीं। <clears throat> Fill in the blanks last हुए थे और ये आ गया हमारा मैच द कॉलम। तो ये देखिए मैच द कॉलम में अब नेक्स्ट है area of trapezium. Trapezium का area का फॉर्मूला ये तो सीधा सा ये देखिए आपके पास half of sum of parallel sides multiply distance between them, है ना। उससे next volume of cylinder, cylinder के वॉल्यूम का फॉर्मूला आई थिंक ये है पाई आर स्क्वेयर एच के इक्वल, है ना। वॉल्यूम ऑफ cuboid ये रहा L multiply B multiply H, and volume of cube किसके इक्वल हो गया, साइड cube के इक्वल हो गया। ये तो काफ़ी आसान था। नेक्स्ट देखते हैं structure having a definite shape. अरे यार कितनी बार आएगा ये तो याद हो जाएगा। Solid, the shape occupied by a solid body, उसको क्या बोला जाता है, जो स्पेस वो कवर करते हैं वॉल्यूम बोला जाता है। Solid whose every point is equidistant from a fixed point, इसको क्या बोला जाता है, एक स्फीयर बोला जाता है एक्चुअली, कि सेंटर से उस स्फीयर के जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारे के सारे इक्वल डिस्टेंस पर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है D, solid whose base is any polygon and side face are triangles. जो साइड फेसेस हैं वो ट्रायंगल होते हैं। इस तरह के फिगर को, इस तरह के सॉलिड को एक्चुअली पिरामिड बोला जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। चलिए next assertion reason, I think last option है ये इस exercise का। यस, तो चलिए देखिए फर्स्ट असर्शन रीजन क्या है, the length of the base of a parallelogram is okay 36 and the corresponding height is 21। So इसका area जो है वो हमारे पास 324 के इक्वल हो जाएगा। चेक करें, सो 36 और कोरस्पॉन्डिंग height हमें कितनी दी गई है, ये 20। सो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ऑब्वियस ही बात है लास्ट में देखिए जीरो आना चाहिए, लेकिन इसमें तो जीरो है ही नहीं। दैट मीन्स कि एक फॉल्स स्टेटमेंट है। फॉल्स स्टेटमेंट तो option D is the right option. आपको उसका रीज़न तक देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वैसे रीज़न इन्होंने सही दे रखा था जिसकी हम हेल्प ले रहे थे, है ना। चलिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट क्या है, a tank having dimension 1.2 0.8 0.6 metre can hold इतने लीटर ऑफ वाटर। सो इसको हमें देखना पड़ेगा। एक टैंक है, उसकी लेंथ ब्रेड्थ height दी गई है, दैट मीन्स कि हमें इसका वॉल्यूम चेक करना है और उसके लिए हमें इनको आपस में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इनके डेसिमल्स हटाएं तो divided by 10, divided by 10, divided by 10 बन जाएगा। सो बेसिकली हम इनको आपस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 12 और हमारे पास 12 को 8 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, आ गया 96। 96 को 6 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये हमारे पास छः चौवन और छत्तीस और five seventy six divided by thousand, तो ये 0.576। वैसे इसको हमें किस में कन्वर्ट करना है, इसको कन्वर्ट करना है हमें लीटर में, है ना। तो इसको हम कर देते हैं 1000 से भी मल्टीप्लाई। तो 1000 से मल्टीप्लाई किया तो ये इससे कैंसिल, तो हमारे पास कितना आ गया, इतने लीटर। तो ये ऑप्शन जो असर्शन है वो तो हमारे पास एक ट्रू स्टेटमेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है वी रीज़न देखते हैं। We find the volume of cuboid by using the formula L B H. बिल्कुल सही है, हमने इसी की तो हेल्प ली है, यानी कि जो रीज़न है वो इस असर्शन का एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, ये ट्रू भी है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, यानी कि option A is the right option. Clear. Next देखते हैं, the area of the rhombus whose diagonals are of length 9 centimetre, 7.2 centimetre is something like that. So एक रोम्बस के डायगनल्स हमें दिए गए हैं, तो देखिए डायगनल्स के थ्रू area निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, डायगनल 1 मल्टीप्लाई डायगनल 2, और डायगनल 2 का डेसिमल हटाएं तो ऐसा बनेगा, 2 से इसको कैंसिल करें तो 36, और अब हम चलिए अब यही करते हैं, 36 मल्टीप्लाई 9 कर लेते हैं। सो चौवन चार दो बत्तीस नीचे ten, so thirty two point four centimetre square. तो ये तो असर्शन तो ट्रू है। So area of rhombus product of its diagonal, नहीं नहीं नहीं, half of product of its diagonal होता है, यानी कि ये फॉल्स है, और फॉल्स ये किस में आता है, सी में, है ना, ऑप्शन सी, जिसमें असर्शन तो ट्रू होता है और रीजन फॉल्स होता है। क्लियर। फोर्थ करते हैं, total surface area of right circular cylinder का फॉर्मूला होता है 2 पाई आर आर प्लस एच। बिल्कुल सही है, ये एक ट्रू स्टेटमेंट है। रीजन पढ़ते हैं, total surface area of right circular cylinder is the sum of the area of the curved surface and the area of the two circular and. ये बिल्कुल सही है, ये भी एक ट्रू स्टेटमेंट है और इसी से एक्चुअली में ये फॉर्मूला बनाया गया है, यानी कि ये रीज़न भी इसका एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। दैट मीन्स कि ये एक ए ऑप्शन को सेटिस्फाई करता है। क्लियर। तो इसी के साथ अपना जो Section A है chapter end exercise का वो हो जाता है कंप्लीट। होप सो आपको ये chapter end exercise और ये जो चैप्टर है वो अच्छे से समझ आया होगा। So please click the like button और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe the channel. Thank you.